Hello Friends, स्वागत है आप सबका मेरे यूट्यूब चैनल जिसका नाम है Vikas31Tech. तो फ्रेंड्स, जैसा कि आपको पता है कि यूट्यूब पर नए नए अपडेट आते रहते हैं और इस बार यूट्यूब का एक बहुत ही कमाल का अपडेट आया है जिसका नाम है go live together. तो ये अपडेट क्या है, इसको कैसे यूज़ करना है और इससे आपको क्या क्या फ़ायदे हैं वो सारा मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। और साथ में लास्ट में मैं आपको ये भी बताऊँगा कि इस फीचर को यूज़ करने के लिए एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है, मतलब कौन इसको यूज़ कर सकता है और कौन नहीं कर सकता है। तो वीडियो बहुत ही ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव है, तो वीडियो को पूरा लास्ट तक ज़रूर देखिएगा, तभी आपको अच्छे से समझ में आएगा। वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल को ऑन करके उसे ऑल पे सेट कर लें, जिससे आपको मेरी आने वाली हर एक नई वीडियो की अपडेट सबसे पहले मिले। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले मैं आपको बता देता हूं कि go live together kya hota hai. तो फ्रेंड्स, जैसा कि हम यूट्यूब के ऊपर लाइव करते हैं उसी तरीके से अब go live together में क्या होगा कि आप किसी भी यूट्यूबर को, चाहे वो बड़ा हो या छोटा, उसे अपनी यूट्यूब लाइव के अंदर ज्वाइन करा सकते हैं, उसे इन्विटेशन लिंक भेज के, और ऐसा करने से आप दोनों एक साथ यूट्यूब पर लाइव आ सकते हैं। तो फ्रेंड्स, अब बात करते हैं कि इसको कैसे यूज़ करना है। तो आपको सबसे पहले अपने यूट्यूब की एप्लीकेशन को ओपन करना है। उसमें आपको सेंटर में जो नीचे प्लस का आइकन होता है उस पर क्लिक करके go live together वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उस पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे उसके बाद आप जिस भी यूट्यूबर को अपनी यूट्यूब लाइव के अंदर ऐड करना चाहते हैं उसको आपको इन्विटेशन लिंक को कॉपी करके उसे ईमेल कर देना है या फिर मैसेज के थ्रू उसे भेज देना है। तो जैसे ही वो उस मैसेज पर क्लिक करेगा, उस मैसेज को ओपन करेगा, तो उसको लाइव ज्वाइन करने का ऑप्शन आएगा और जैसे ही वो उसे एक्सेप्ट करेगा तो वो आपके साथ उस यूट्यूब लाइव के अंदर जुड़ जाएगा और आपको वहाँ पे हाफ हाफ स्क्रीन ऊपर नीचे दिखाई देने लग जाएगी। और इसके बाद आपको अपने नेटवर्क को देख लेना है कि आप दोनों के नेटवर्क ठीक चल रहे हैं। उसके बाद आपको गो लाइव पे क्लिक करके लाइव आ जाना है और आप दोनों यूट्यूब पर लाइव आ जाएंगे। तो इस तरीके से आप इस फीचर को यूज़ कर सकते हैं। अब मैं आपको इसके फ़ायदे बताता हूँ कि इस फीचर से आपको क्या-क्या फ़ायदे होने वाले हैं। तो मैं तीन मेन आपको फ़ायदे इसके बताऊंगा। सबसे पहला है कि आपने YouTube पर काफ़ी सारी वीडियोस देखी होंगी कोलैबोरेशन की, जिसमें लोग एक दूसरे के साथ कोलैबोरेट करते हैं, एक दूसरे के साथ क्वेश्चन आंसरिंग करते हैं उस वीडियो में। तो इस वीडियो कैसे बनती है, पहले वो रिकॉर्ड करते हैं उन वीडियोज़ को, फिर एडिटिंग करते हैं, तो उसमें काफ़ी ज़्यादा टाइम वेस्ट होता है। तो अब go live together आने से आपको क्या फ़ायदा होगा कि अब आप इसमें एक साथ दोनों लाइव आके अपनी ऑडियंस के साथ कनेक्ट हो सकते हैं, अपनी ऑडियंस के साथ जुड़ सकते हैं। तो ये इसका पहला फ़ायदा है। दूसरा फ़ायदा इसका है कि आपके व्यूज़ और सब्सक्राइबर जो हैं वो बहुत तेज़ी से इंक्रीज़ होंगे, क्योंकि जब आप दोनों लाइव पे आएंगे और आपने किसी बड़े यूट्यूबर को अपनी यूट्यूब लाइव में ज्वाइन करा रखा है, मतलब आपने किसी बड़े यूट्यूबर के साथ आप लाइव कर रहे हैं, तो उसकी जो भी ऑडियंस होगी वो आपके चैनल पर भी आएगी और आपकी जो ऑडियंस है वो उसके चैनल पर आएगी। तो इससे आपके व्यूज़ और सब्सक्राइबर इंक्रीज़ होने में आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिलेगी। अब तीसरे फ़ायदे के बारे में बताता हूँ। तो इससे जो आपकी अर्निंग है वो बहुत ही ज़्यादा बढ़ने वाली है।
अगर आप किसी बड़े यूट्यूबर को अपनी यूट्यूब लाइव के अंदर ज्वाइन करा देते हैं तो उसकी तो काफ़ी सारी ऑडियंस होगी और उसको काफ़ी सारे सुपर thanks और सुपर स्टिकर्स भी मिलते होंगे। लेकिन अगर आप खुद अकेले अगर यूट्यूब पर लाइव करते हैं तो हो सकता है कि आपको अभी सुपर thanks कम मिलता हो, सुपर स्टिकर्स कम मिलते हों, लेकिन बड़े यूट्यूबर्स को ज़्यादा मिलते हैं और वो जब आपकी लाइव के अंदर ज्वाइन हो जाता है तो उससे सुपर thanks, super stickers काफ़ी सारे मिलते हैं और वो जो भी पैसा होता है, वह जो भी अर्निंग होती है वो आपको मिलेगी, क्योंकि आपने, आप होस्ट हैं उस यूट्यूब लाइव के, आपने उस बड़े क्रिएटर को अपनी लाइव के अंदर जोड़ा है तो उससे जितनी भी अर्निंग होगी वो आपको मिलेगी। तो ये इसका बहुत बड़ा फ़ायदा है। अब लास्ट में मैं आपको बताता हूं कि इसकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है, मतलब आपको इस फीचर को यूज़ करने के लिए किन किन चीज़ों को फुलफिल करना होगा, कौन कौन से क्राइटेरिया हैं जिनको आपको पूरा करना होगा, उसके बाद ही आप इस फीचर को यूज़ कर सकते हैं। तो मैं आपको इसके चार एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया बताने वाला हूं, जिसमें सबसे पहले नंबर पे है कि आपके चैनल के ऊपर कम से कम 50 सब्सक्राइबर होने चाहिए। अगर आपके चैनल पे 50 सब्सक्राइबर नहीं है तो आप इस फीचर को यूज़ नहीं कर पाएंगे। तो आपके यूट्यूब चैनल के ऊपर 50 सब्सक्राइबर होने चाहिए, तभी आप go live together वाले फीचर को यूज़ कर सकते हैं। दूसरा नंबर, आपका जो यूट्यूब चैनल है वो वेरीफाई होना चाहिए। जो हम यूट्यूब चैनल बनाने के बाद सबसे पहला काम अपने मोबाइल नंबर से उसे वेरीफाई करते हैं, तो वो आपको ज़रूर करना है। अगर आपका वो वेरीफाई है तभी आप इस फीचर को यूज़ कर पाएंगे। अब तीसरे नंबर पे बात आती है कि आपका जो YouTube चैनल है उसके ऊपर कोई भी एक्टिव कम्युनिटी गाइडलाइन स्ट्राइक नहीं होनी चाहिए और ना ही कोई एक्टिव कॉपीराइट स्ट्राइक होनी चाहिए। अगर आपके चैनल के ऊपर कोई भी स्ट्राइक है, कॉपीराइट या फिर कम्युनिटी गाइडलाइन स्ट्राइक है, तो आपको ये आप फीचर यूज़ नहीं कर पाएंगे। और अब बात करते हैं फोर्थ पॉइंट के बारे में। अगर आपका YouTube channel made for kids है, किड्स से रिलेटेड आप वीडियो बनाते हैं, आपका चैनल ही किड्स वाला है, तो आपको ये नहीं मिलेगा, ये फीचर आप यूज़ नहीं कर पाएंगे। लेकिन आपको ये अपडेट तो सब पे आएगा, लेकिन आप इसको यूज़ नहीं कर पाएंगे। तो ये सारे वो क्राइटेरिया हैं जो आपको फुलफिल करने पड़ेंगे अगर आपको अपने यूट्यूब चैनल के ऊपर go live together का जो फीचर है वो यूज़ करना है तो। तो फ्रेंड्स, मैंने आपको सारी डिटेल्स कंप्लीटली बता दिया है कि go live together क्या होता है, इसको कैसे यूज़ करना है, इसके क्या फ़ायदे हैं, क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है। अगर फिर भी वीडियो से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन क्वेरी है तो आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो, पसंद आई हो, तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें। Thank you.